दोस्तों आज की इस video के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आप यूजी सेकंड ईयर और थर्ड ईयर की फ़ीस कैसे भर सकते हो ऑनलाइन के माध्यम से, और सब कुछ डिटेल में बताने वाला हूं। दोस्तों आप घर बैठे आराम से सौ से दो सौ रुपये बचा सकते हो, क्योंकि आप बाहर फीस कटवाओगे तो यार कम से कम वो ही सौ से दो सौ रुपये ले लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर क्या डालना है, यूज़र नेम और यहाँ पे पासवर्ड में, इसके ऊपर पहले मैं वीडियो बना चुका हूँ, आई बटन में लिंक मिलेगा उस वीडियो का, यूज़र नेम और पासवर्ड में क्या डालना है तो इसमें वो डालना है, अब नहीं बताऊँगा और वीडियो लंबी हो जाएगी फिर। तो दोस्तों यहाँ से सीधा अपना लॉगिन कर लेते हैं। इसमें कुछ लोग कहेंगे कि यार ये इनवैलिड दिखाता है, जब आप लॉगिन करते हो ना इनवैलिड दिखाता है, तो उसके लिए कुछ नहीं करना। इनवैलिड दिखाने के बाद आपको फिर से लॉगिन करना, फिर से लॉगिन करने करोगे ना तो लॉगिन हो जाएगा। एक बार पेज को रिफ्रेश कर लेना, इसको क्रोम पर डेस्कटॉप साइट के अंदर खोलना। दोस्तों अगर video को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो आगे बढ़ते हैं, लॉगिन कर लेते हैं हम। लॉगिन करने के बाद देखिएगा दोस्तों आपका सब कुछ डाटा आपके सामने दिखा देगा। यहाँ पर कोई भी फ़ोटो अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है, जो फ़ोटो एक बार लग गई वही फ़ोटो काफ़ी है। और यहाँ पर आपकी ऑटोमेटिक डिटेल आ जाएगी। यहाँ पर आपको अप्लाई फॉर पासपोर्ट वाला दिखा रहा है, इसके लिए मैं अगली वीडियो बनाऊंगा, उसमें बताऊंगा पासपोर्ट का क्या सिस्टम है, कैसे क्या अप्लाई करना है, सब कुछ बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पे फ़ोटो कोई अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। देखिएगा दोस्तों जैसे हम यहाँ पे आएंगे, यहाँ पर आपको डैशबोर्ड का ऑप्शन दिख रहा है। देखिए दोस्तों पहले बता देता हूँ, जो ये इन्फॉर्मेशन है ना ये अपने आप उठा लेगा, जो फर्स्ट ईयर में रजिस्ट्रेशन किया था वो ऐसे। देखिए दोस्तों एक बात बता देता हूँ, जब आप यहाँ से फ़ीस काटोगे ना, जब भी आप फ़ीस काटोगे, फ़ीस काटने पर फ़ीस नहीं कट पाएगी। तो एक बार जो भी जिसने भी अपने जो सब्जेक्ट्स चेंज करवाए थे ना, तो एक बार कॉलेज में जो सब्जेक्ट वाला है वो सही करवा लेना। यहाँ पर सब्जेक्ट दिखा देगा कि आपके सब्जेक्ट ये हैं या नहीं है, ठीक है। इसके बाद हम चलते हैं यहाँ पर। देखिएगा दोस्तों जैसे यहाँ पे आएंगे स्टूडेंट बेसिक इन्फो में, एक बार आप यहाँ से अगर जो अपने जो स्टूडेंट इन्फो है वो अपडेट कर लेना। देखिएगा दोस्तों जैसे आपकी यहाँ पे स्टूडेंट इन्फो में सब कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ जाएगी। देखिए दोस्तों जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अपडेट हो जाए वो अपडेट कर लेना। फिर भी कुछ इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे अपडेट करोगे ना तो ये बिल्कुल दोस्तों एरर दिखा देगा। देखिएगा यहाँ पे दिखा रहा है enter valid date of birth, जबकि यहाँ पे हम डेट ऑफ बर्थ है वो वैलिड भी डाल रखी है। तो दोस्तों इसको कुछ लेना देना नहीं है, ठीक है। यहाँ पे जो है पहले ही जो इन्फॉर्मेशन है ना जो स्टार्टिंग में डल गई ना वो यही दिखाएगा सेट सब कुछ। देखिए दोस्तों आपको कुछ नहीं करना, अब करना फ़ी पेमेंट। देखिए दोस्तों जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे पे फी पे पे फी पे क्लिक करना, यहाँ पे आपकी सारी डिटेल जो खुल के आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद जो आपका जो सारा जो खर्चा है किस हिसाब से आपकी फ़ीस कट रही है, ठीक है। जैसे कि जो सेकंड ईयर में जितनी फ़ीस लगी थी ना उतनी अब लगेगी। यहाँ से प्रोसीड टू फी पेमेंट करते हैं। यहाँ पर आने के बाद देखिएगा दोस्तों फिर से यहाँ पे पे कर देना है, और पे करने के बाद देखिएगा दोस्तों यहाँ पर लेके आ गए। यहाँ पर पंद्रह मिनट में ट्रांजैक्शन कंप्लीट करना है। यहाँ पे तेईस सौ दस अमाउंट दिखा रहा है। अब यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा, ठीक है, पे विद पे क्लिक करोगे तो आपको सामने दिख रहा होगा कि यहाँ पे net banking, other bank debit card, H D F C bank credit debit card. देखिएगा दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे नेट बैंकिंग यूज कर सकते हैं तो आप नेट बैंकिंग से कर दीजिएगा। अब देखिएगा मेरे पास क्या है, अदर बैंक डेबिट कार्ड। मैं दूसरा बैंक का डेबिट कार्ड के ऊपर क्लिक करता हूँ, मेरे पास इनमें से कुछ नहीं है। यहाँ पर क्या करना है देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर जो कार्ड का नंबर है वो डालना है, यहाँ पे कार्ड के जो नेम है वो डालना है, यहाँ पे जो कार्ड कब एक्सपायर हो रहा है, ठीक है, और जो ये सी वी we number होता है ना, जो पीछे कार्ड के पीछे जो नंबर होता है ना तीन डिजिट वाला, इसमें वो डालना है। यहाँ पे आपको देखना है कि आपका जो कार्ड है वो वीज़ा है, डेबिट कार्ड है या मास्टर डेबिट कार्ड है, कार्ड के ऊपर लिखा मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ वीज़ा डेबिट कार्ड, ठीक है। यहाँ पे कार्ड के नंबर डाल लेता हूँ मैं। यहाँ पर सब कुछ डालने के बाद हम कंफर्म पेमेंट पे क्लिक करते हैं। देखिएगा दोस्तों जो नंबर दिया है यहाँ पे उस नंबर पर ओ टी पी आएगा, यहाँ पे ओ टी पी डालना है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको ऑप्शन भी दिखा रहा है ना, second and third year fee. Make payment पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे your payment being processed. और यहाँ पे देखिए दोस्तों इसका हमें क्या करना है, स्क्रीनशॉट ले लेना है। यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे इसको प्रिंट पे क्लिक करोगे तो ये आपके पी डी एफ के रूप में भी सेव हो जाएगा। यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे सेव हो गया है। दोस्तों फाइनली उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आई, वीडियो समझ आई है। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आपके और कुछ डाउट है तो comment बॉक्स में comment कर देना।